हीरो ब्राइन, माइनक्राफ्ट का एक SINDT है जिससे की हर एक बंदा डरता है लेकिन क्या आपको उसके पीछी की बैक स्टोरी पता है कि आखेर ही हीरो ब्राइन आया कहां से और उसके पास तकड़े तकड़े पावर साकी राई कैसे तो आज की इस वीडियो में हम यही जानने वाले हैं तो खर बिना टाइम वेच्ट के वीडियो को शुरू करते हैं लेकिन उससे पहले प्लीज मेक शूर करना कि आप इस वीडियो को एक लाइक शेर और चैनल को सब्सक्राइब याज से करोगे नाउ लेट्स बिगिन एक अंदेरी रात में तीन बंदे अचानक से इस जगे पर टेलिपोर्ट हो जाते हैं जिनका नाम होता है आलेक, स्टीव और ब्राइन वो किसी और ही वर्ल्ड के थे और जब तक वो सुषते कि आखिर उनके साथ क्या हुआ उतने में उनके उपर जॉम्बी ने हमला कर दिया उन तीनों ने इन क्रेचर्स को पहली बार देखा था और वो ने देखते ही सीधा अपनी जान बचा कि वहाँ से भागने लगे और वो भागते भागते सीधा पहुंच का एक जंगल में और वो जंगल इतना ज्यादा घना था कि वहाँ पर ठीक से चलने की जेगे भी नहीं थी और उतने में स्टीव के ओपर एक जॉंबी अटाक कर देता है और वो अपने हाथों से उने मारने लगता है उतने में ब्राइन क्या करता है पेड़ों की उपर चड़ जाता है और उसे देख उसके दोनों दोस्त भी उसके पीछे चड़ जाते हैं पेड़ों के पर और बस्ते बस्ते पेड़ों की उपर उपर से कुट्ते आगे बढ़ते हैं और जाम्बी से बचने के लिए वही पर ब गोस्त आगे बढ़ते हैं फिर से और ने। बहुत तेश्बूग भी लग रही थी। इने के पास खाने के लिए कुछ भी सामन नहीं था इने बस दिकाई तो एक कोका सीड़ जेसे पता भी नहीं था कि क्राफट कैसे कहते हैं कैसे खाते हैं और उतने में इन्हें आगे मिलती लिए यह ग्याय का झुंड उन गायों को देखके ब्राइन बिनना सोचे समझि एक गाय के उपर कुद जाता है और उसे मारने लगता है वो अपने हाथों सही उसे मार देता है और जैसे ही वो उसका ghost पढ़ता है वोसे कच्छा खाने लगता है उतने में Alex बोलता है कि छी ब्राइन उसे पका तो ले उतने में ब्राइन बोलता है कि क्या तुम्हें यहां पर कही आसपास furnace दिख रहा है नहीं ना यह survival गेमा में कुछ ना कुछ तो करना ही होगा तो वो सुनके Alex और Steve दोनों उन गाय को मारते हैं और उनका ghost खाने के कोशिश करते हैं लेकिन उन्से वो खाये नहीं जाता तो उदर सटके और आगे बढ़ते हैं और थोड़ी धूर पर उन्हें एक village दिखता है तो बहुत ज्यादा खुश हो जाते हैं और सीधा बिना सोचे स ले देते हैं खाने पीने का साम्मान देते हैं और सब कुछ उतने में Alex और Steve बोलते हैं कि हमें भी hunting करना सीखा और tools बनाना सीखा और crafting सीखा और वो दोनों खुश थे लेकिन ब्राइन खुश नहीं था वो बोल रहा था कैसे मेरे दो दोस्त इन पागलों के पीछे लग गए अपने घर को जाने का रास्ता धूनने के वाज़ा यह कहां इनके पीछे लग गए तो ब्राइन जाके उन दोनों को समझाने लगता है कि चलो हमें हमारा घर का रास्ता धूनना होगा उतने में Alex बोलता है कि अरे ब्राइन एक बर इस जगे को तो देखो कि इतनी ज्यादा खुबसूरत है तुम्हें नहीं लगता कि हमें हाम पर हमारी नई जिन्देगी के शुरुआत करनी चाहिए यह सुनके ब्राइन को घुसा जाता है और वो दासों के वहां से चला जाता है उसके बाद श्टीव और Alex मिलके दोनों सब कुछ सीखने लगे थे वो अपने काम मे उनते भटा करा था लेकिन ब्राइन को उनकी कोई भी चीज पसंद नहीं आ रही थी उसे बस अपने घर जाना था और वो उदास ही रहता था और देखते देखते श्टीव और Alex बन गए इस विलेज के हीरो यह बात आसपास के सारे विलेजस में फैल गई कि कैसे दो बंदे आए आके वो हमारी सारी कामें मदद करते हैं और रात को जॉंबी से हमारी हिफाज़त भी करते हैं तो उन दोनों की इसत बहुत ज्यादा बढ़ गई थी सारे विलेजस में और जो विलेज में रह रहते वो भी लेकिन ब्राइन को यह सब देखके बुरा लग रहा था कि कै ऐसे उसके दो दोस्त मिलके पूरे इसी वर्ल्ड के हो गया हैं ना तो अपनी वर्ल्ड के बारे में उन्हें जरा भी फिकर नहीं हैं तो वह इन दनों को यही छोड़के वापस से चला जाता है अपनी घर का रास्ता दोनने के लिए अकेला भटक रहा था यहां वहां लेकि की वर्किंग के बारे में सोचता है और उसके बारे में और ज़्यादा जानने लगता है कि आखिरे अजीब से दिखने वाली चीज है क्या और बाहनों से पता चलता है कि जैसे ही वह ब्लॉक के सामने कुछ भी सोचता है वो सब सच होने लगता है तो वह ब्लॉक को उठा के सीधा चला जाता है भागता भागता अपने दोस्तों के पास लेकिन उसके दोस्त है कि वह विलेज को प्रोटेट करने के लिए चारो तरफ वाल लगा रहे थे लेकिन ब्राइन उनके पास जाता है और जा के उन्हें ये चीज दिखाता है कि देखो मैंने कुछ नया चीज दुणड़ा है इससे हम अपने घर को वापस जा सकते हैं ये एक बहुत ही कमाल की चीज है लेकिन उसके दोनों दोस्तों से एग्नोर कर देते हैं और बोलते हैं कि आरे ब्राइन तो कहां घर जाने के पीचे पड़ा है यार हमें इन विलेजरों की हिफाज़त करनी है और लेकिन ब्राइन सुनता ही नहीं है वोने मनाने की कोशिश करता है कि चलो हम घर वापस जाते हैं लेकिन वो दोनों दोस्त उसकी कोई बात नहीं मान रहे थे और इस बार ब्राइन को आता है बहुत ज्यादा घुसा वहां से चला जाता है उस ब्लॉक को लेके अकेला अकेला भटकते हुए और इस बार उसे ना तो किसी चीज़ का डर था ना ही कोई जॉम्बी का क्यूंकि उसके पास था कमांड ब्लॉक और वह बस अंधेरी राच में अकेला भटकता फिर रहा था और इस बार उसने डिसाइट किया था कि चलो अभी उन्हें इस वर्ल्ड की असलियत दिखाते हैं वह कमांड ब्लॉक की मदद से उसने गुच ऐसा किया जो कि उसके दोस्तों का हैरान कर दिया लेकिन श्टीव और आलेक्स तो अपने अलगी मजे में लेकिन आस्पास सारे बाकी विलेजरों की मदद भी कर रहे थे और जब तक वो सारे लोग विलेजरों की मदद करके वापस अपने विलेज आया है वह देखके है किर है कहां जैसे ही श्टीव ऊपर देखता है वो देखता है कि ब्राइन हवे में हैं उस कमांड ब्लॉग के साथ वो बोलता है कि ब्राइन यह तो क्या कर रहा है यार यह चीजी नहीं कर सकता तो हमारे विलेजरों को लुक्सान नहीं पहुंचा सकता और वो मदद करने लग जाता हैं सारे जानवरों की हिफाज़त करते हैं ये देखके ब्राइन वापस से वहां से चला जाता है और ये दोनों दोस्त बात करते हैं कि हमारा दोस्त ब्राइन बहुत बदल चुका है वो पहले जैस सब कुछ सीखा क्राफ्टिंग मैंने तो कुछ भी नहीं सीखा सब मैंने वैसे ही बना दिया यह वर्ड पूरा का पूरा फेक है और उस कमांड ब्लॉक को यूज़ करने के वज़े से इसके अंदर कुछ अजीब हो गरी पावर्स आ गई थी उसके आंखों को कलर एकदम करने वह यह बहुत ज्यादा खतर्ना करें वाला था जिसके बाद उसके अंदर बहुत ज्यादा तगड़ी पावर्स आने वाले थे तो जैसे उसने अंखों का कलरव चेंज होगा एकदम वाइट में और उसके पास बहुत तगड़े पावर्स आ गए तो यस यह ती सटोर्